तो सब लग्यास है वह आसा करता हूं ठीक हो तो आज हम सीखेंगे कुछ इस टाइप का फोड़ो रेटिंग इस टाइप का बोलने के मतलब सीबरा त्री पर एक फोड़ो रेटिंग ओभी कुछे स्टेप में ठीक है बहुत ही सिंपल है यहां पर सी पी एंजी का कमाल है आप लोग विडियो को एंड तक देख आप लोगो पता चल जाएगा तो बहुत देर होगा यह वीडियो मुझे अपलोड करने के लिए तो इस विडियो को खास करके इस वीडियो को सब को साथ मतलब अपने फ्रेंड लेते हैं जल्दी से जल्दी वो भी इंट्रो के साथ जान है धो कर लेना और जिनको डाउलूड नहीं करना है आग्स तो वह लोग जारं मेरा वीडियो देख सकते हो कि कि कैसे डॉन कर सकते हो तो उसका भी वीडियो आप लोगो को सबस्क्राइब कर सकते हो ठीक है तो कुछ इतना कर लेने के बाद quality में तो उसका भी वीडियो में पहले अफ्लोड कर चुका हूं तो जाका देख से तो यह तो सब को पता है कि कि पिक्ट से कैसे में फिट हो जाएगा तो जिन लोगा मतलब नहीं होगा तो वो लोग अपना है खुद बना सकते हो तो कैसे बनाते है उसका लिंक में आप लोगों को सकेज्बूक से ठीक है सब्सक्रार आप बानाते हैं मैं कुछ इस तरीक से बिठा लूँगा है उपर से कर दूंगा दैन औ यह वाला एक पीएंजी है यह वाला और यह वाला तो इस दोनों पीएंजी को में बाजू में रखता हूं पेले यह वाला पीएंजी में सेट करता हूं इसका जिए ब्लेंड मोड इसको में स्क्रिन कर लूँगा और कुछ इस तरीक से छोटा कर देना है कुछ इस तरीके से ए मैं बनाया है क्योंकि इस टैप का बैग्राउड मुझे इतना नॉलेज नहीं यह नहीं है इस टाप Kayla पॉत ह contamla बहुत लोग कुछ कमेंट करेंगा तो इसलिए मैं नहीं बोल रहा हूं कि जिन लोग को मतलब सेल यह काफी है कि मुझे स्टाइब का बेयांद क्यों बना मैं धिक्कत होती है तो इसे बाद से बनाने ही एह पहوں गा तो उसससर पेस्पेंजी से नहीं दूर het nella का और च ніaj करेंज यहां पर असको और या वाला इसको तसामने को तरिके सरे आंने तरीके से ठीक और यह जो लाइट पिंज है इसका जो ब्लेंड मोड है मैं इधर स्क्रीन कर लूँगा तरीके से जूंग करूंगा और इधर बिठा दूँगा और आपर जो पासीट यह को तुरह सा कम करूंगा लाइट पिंजी का तभी अच्छलाएगा तो कुछ इस तरीके से करने के लाइट रूम में क्योंकि लाइट रूम से तो अच्छा कोई भी अप्लिकेशन नहीं है रिटेच के लिए तो चलिए चलते लाइट रूम पर सो गाइज है आप जैसे कि देख से तो पिक्चर को मैं लाइट रूम के अंदर ओपन कर लिया हूं और आप जो फेस से मेरा थो क्यासे फिक्स करते हैं तो कुछ इतना कर लेने के बाद आप लोग भूब यहां पर आना पर अगा टूल में ठीक है कि अ्टरू में आने के बाद अपने सेम्पल मिक्स तूल पर जाओंगा और इस का जो रेड रेडा रेड रेडद का रूड़ को थो था कंक्रूंग को इस लाएगा देखने में एक जैसा होगा तो यहां पर दो कलर ही योलो और और अरेंज कलर है बैग्राउंड का लेकिन उतना अच्छा नहीं लग रहा है तो सभी और इंच हो गया है लगवग ठीक है तो कुछ इतना हो जोने के बाद मैं आओंगा इस ब्लू कलर में ब्लू कल के ह इसको भी थोरा से इंकरेंगा लगवग थ्री और हिशन रहाए रिंटेशन के बाद में आऊंगा इस टरौ पर क्लिट रहा से डालोंगा और विंटेश रहां पर यहां पर यूदेशन ताभ देखने में बहुत ही अच्छा लाइगा लगग कुछ 25 विंटेज यूज़ कर लूँगा और स्क्राइड फाइब अंदर आंगा और आपर जो हाईलाइट है यह नहीं कि देला रहे हैं यहापर आने के बाद मैं डालूंगा लगभग यहाँ पर 9 ठीक है और जो सड़ो है इसको भी में नाइन डालूंगा नाइन या टेन या एट ठीक है कुछ इतना उपर से डन और इस्ट्रोल पर आऊंगा से मतलब फोडो का जो यहाँ पर नौइस बगए रहा है वाटामने के लिए तो सर्पेनिंगो थोरा सा यहाँ पर डालूंगा वाइस डिटेल्स उतना नह गाइस आप लोगों में दिखा आयता हूं अब फोर वाला तो यह गैस देख सेक तो अपना सामने किया हूं अब यह था पिक सर्ट से जो किया था भी फोर वाला और यह आफ्टर वाला तो कितना अच्छा लग रहा है पिक के साथ मैच हो गया है एक्दम बिलकुली मतलब य नहीं था कि इस टाइब का बैक्राण कैसे बनाओं कैसे करूं उतला नाॉलेज नहीं था किस लिए नहीं था आप लोगो पहले बताया हूं कि मैं आपर बोलना नहीं चाहूंगा तो गाइस वीडियो में बस इतना ही तो चलिए मिलते कोई नेक्ट वीडियो में तब तक के ले बाय बाय अपना कैल रगना